साथ अप्रेल को पूरी दुनिया में विश्व स्वास्ते दिवस मनाया जाता है विश्व स्वास्ते दिवस को मनाने का सबसे बड़ा उदेश्य है कि दुनिया भर में लोगों को बिमारियों के बारे में जागरू करना इसके साथ ही इस दिन को मनाने की पीछे मकसद है दुनिया भर के लोगों को स्वास्ते के प्रती जागरू करना, साथ ही साथ सरकारों को स्वास्ते नीतियों के निर्माल के लिए प्रोसाहित और प्रेरित करना विश्व स्वास्थे दिवस मनाने की शुरात 1950 से हुई इससे पहले 1948 में 7 अपरेल को ही डबलो एचो की स्थापना हुई थी उसी साल WHO की पहले विश्व स्वास्ते सभा हुई जिसमें 7 अप्रेल को हर साल विश्व स्वास्ते दिवस मनाने का फैसला किया गया आज ये स्वास्ते के वेनर तले 195 से अधिक देश अपने अपने देश के नागरिकों को रोगमुक्त बनाने के लिए प्रयासरत है इसका मुख्यों देश दुनिया भर के लोगों के स्वास्ते के सर को उचा उठाना है हर इंसान का स्वास्ते अच्छा हो और विमार होने पर हर व्यक्ति को अच्छे प्रकार के इलाज की अच्छी सुईदा मिल सके दुनिया भर में तमाम खदरनाग बिमारियों को रोकने के लिए विश्व स्वस्ते दिवास मनाया जाता है भारत में पिछले कुछ सालों से तेजी से आर्थिक विकास हुआ है लेकिन इस विकास के बावजूद बड़ी संख्या में लोग को पोशन के शिकार है जो भारत के स्वस्ते के प्रती चिंता उत्पन करता है राष्टे परिवार्ष्वस्ते सर्वेश्ड के अनुसार तीन साल की अवस्था वाले तीन दसमलब 88 प्रतीशत बच्चों का विकास अपनी उम्र के हिसाब से नहीं हो सका और 46 प्रतिशत बच्चे अपनी अवस्था की तुल्ला में कम वजनी निकले जबकि 79 दसम्रव 2 प्रतिशत बच्चे एनीमिया यानि कि रक्ती कमी से पिलिक निकले तो वही गर्पती महिलाओं में अनीमिया 50 से और 58 प्रतिशत बड़ा हुआ निकला इन सभी कार्णों को देखते हुए भारत में भी विश्ण सोस्ते दिवस मनाया जाता है ताकि लोगों को विमारियों से जुड़ी जानकारी दीचा सके और उन्हें जागरूख करके इन खतरनाग विमारियों से बचाया जा सके थैंक यू एरी मसर थैंक यू दो इने कहिया थैंक यू डिपी एम आई सम्मान के साथ सुनिश्चित रोजगार